गुड मॉर्निंग एवरिवन वेल्कम टू माइ यूटूब चैनल एक्साम हंट तो गैस कैसे हैं आप सभी और आप सभी की पढ़ाई कैसी चल रहे हैं कॉमेंट करके हमें जरूर बताएगा और अगर वीडियो पसंद आए तो शेयर भी कीजिएगा आज की हम करेंट अफैर की सिरीज को स्टार्ट करने से पहले कल का कुश्चन देखेंगे और फिर हम अपनी आज की करेंट अफैर की सिरीज को स्टार्ट करेंगे तो चले देखते हैं आज कल का प्रश्ण तो गैस कल का प्रश्ण है श्रमिक दिवस कब मनाया जाता है वेन स्रमिक इस्मृती दिवस इस सेलिब्रेट पहला अप्शन है 22 अप्रेल को और दूश्रा अप्शन है 24 अप्रेल को तीसरा अप्शन है 25 अप्रेल को और चौथा अप्शन है 28 अप्रेल को तो जी हाँ गाइस इसका राइट आंसर है 28 अप्रेल को 28 अप्रेल को इस मृति दिवस मनाया जाता है तो चलिए आज की सीरीज को हम स्टार्ट करते हैं तो आज का पहला कोश्चन है वर्ल्ड इनोवेटर आवर्ड पाने वाली पहली भारती महिला कौन बनी? तो जी हाँ गाइस इसका राइट आंसर होगा ओप्सन नमबर सी कृति करंथ तो आएए हम इसके बारे में कुछ महात्रपूर्ण बाते जानते हैं बैंगलूरू इस्तित सेंटर फॉर वर्ल्ड लाइफ स्टिडीज की वैग्यानिक डॉक्टर कीर्थी के करंथ को वर्ष 2021 के वर्ड इनोवेटर आवर्ड से सम्मानित किया गया है इसी के साथ वैग वर्ड इनोवेटर आवर्ड पाने वाली वैग पहली भारतिय और ACI महिला भी बन गई है वर्ड इनोवेटर आवर्ड वाल्ड लाइफ में लोगों के एहम कारियों और पार्यावरंड से सनरक्षित करने के लिए हर साल प्रदान किये जाते हैं गैस अगर आपको कहीं भी कन्फ्यूजन हो तो आप हम से कॉमेंट करके पूँच सकते हैं आज का दूसरा क्वेश्चन है किस देज ने रोबोट प्रोटो टाइप NEO-01 क्लियर इस्पेस डिब्रिस लांच किया विच कंट्री लांच्ट दे रोबोट प्रोटो टाइप NEO-01 क्लियर इस्पेस डिब्रिस तो ए उप्शन है चाइन यानि कि चीन बी ओप्शन है रूस, सी ओप्शन है जपान और डी ओप्शन है इन में से कोई नहीं, नन ओफ दीज तो जी हाँ गाईस इसका राइट आंसर है चीन यानि चाइना तो आएए इसके बारे में कुछ महात्पून बातें देखते हैं जीन सरकार ने लॉंच मार्ज 6 रॉकेट की मदद से प्रत्वी की कक्षा में NEO-01 नामक रॉबोट प्रोटोटाइप किलियर इस्पेस डिप्रिस लॉंच किया है NEO-01 नामक रॉबोट प्रोटोटाइप का मुख उद्देश अंतरिक्ष में फैले मलवे को हटाने के लिए यह रॉबोट लॉंच किया गया है तीस किलोग्राम के NEO-01 नामक रॉबोट किलियर इस्पेस डिप्रिस प्रोटोटाइप को पिंजीन इस्थिति अंतरिक्ष खनन स्टार्ट अप ओरिजन इस्पेस पर विक्सित किया गया है गैस अगर आपको कहीं भी कन्फ्यूजन हूँ तो आप हमसे कॉमेंट करके पूछ सकते हैं तो चलिए हम अगले कोश्चिन की तरफ चलते हैं अगला कोश्चिन है सीमा सडक संगठन BRO की पहली महिला कमांडिंग अधिकारी कौन बने तो ए अप्सन है मेखना रावत B अप्सन है नैंसी पॉल C अप्सन है वैशाली हिवाशे और D अप्सन है नन अफ्टीस यानि कि इन में से कोई भी नहीं तो जी हाँ दोस्तो इसका राइट आंसर है वैशाली हिवाशे तो आईए इसके बारे में कुछ महात्वपून बातें जानते हैं बी आरो की संस्थापक कौन है तो बी आरो के संस्थापक जवाहरलाल नहरू है बी आरो की स्थापना कब की गई थी तो बी आरो की स्थापना 1960 में की गई थी बी आरो का मुख्याले कहां इस्तित है तो बी आरो का मुख्याले नई दिल्ली में इस्तित है सीमा सडक संगठन यानि की बी आरो की पहली महिला का मार्डिक अधिकारी वैशाली हिवाशे बनी है जिनहीं भारत चीन सीमा के साथ आगे कनेक्टिविटी परदान करने की जिम्मेदारी दी गई है वैशाली कारगिल छेतर में सफल कारिकाल के बाद CEO के रूप में अपना कारिभार सम्हाल रहे हैं वैशाली के पास M.Tech की डिगरी है गाइस अगर आपको कहीं भी कन्फ्यूजन है तो आप प्लीज कॉमेंट करके पूछेगा तो हम अगली कॉस्चिन पर चलते हैं अगला कॉस्चिन है मनुजदास का 87 वर्स की आयूं में निधन हुआ है वह एक प्रिसिद्ध क्या थे मनुजदास डेड एड दे ऐस ओफ 87 वाट वाज फेमस परसन तो गाइस A option है कि वो लेखक यानि कि वह author थे B option है अभिनेता यानि कि वो actor थे या C option है कवी यानि कि वो एक poet थे और D option है वैग्यानिक यानि कि वो एक scientist थे तो गाइस जी हाँ इसका right answer है लेखक यानि कि वो एक author है author थे आईए इसके बारे में कुछ महात्पून बातें जानते हैं मनुजदास ने अपनी पहली पुस्तक सत्वदीरा अंतरनाद उडिया भासा में लिखी थी यह पुस्तक उस समय प्रकासित की गई थी जब वह high school में पढ़ रहे थे मनुजदास उडिया और अंग्रेजी में पुस्तक लिखने में महारत हासिल की हुई थी मनुजदास को साहित एवं सिक्षा के छेत्र में योगदान हेतु उन्हें वर्स 2001 में पदमस्री और 2020 में पदमभूशन सम्मान से सम्मानित किया गया था तो गैस आप वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा सेयर कीजेगा और अगर कहीं भी कन्फ्यूजन हो तो आप हमसे कॉमेंट करके पूँच सकते हैं तो चलिए हम नेक्स्ट क्वेशन पर चलते हैं नेक्स्ट क्वेशन है और ये आज का आखरी क्वेशन होगा किस आई आई टी संस्था ने भारत का पहला 3D प्रिंटेट घर बनाया विच आई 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 टी इंस्टिटीट पुल्ड इंडियन्स फर्स्ट 3D प्रिंटेट हाउस तो ए आउप्शन है आई आई टी खड़कपूर और B आप्शन है आई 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 टी बाराणसी C option है IIT दिल्ली और D option है IIT मदरास तो जी हाँ गाइस इसका राइट आंसर होगा option number D IIT मदरास तो आए इसके बारे में कुछ important points देखते हैं केंद्री वित्यमंत्री निर्मला रीता सीता रमर ने IIT मदरास के द्वारा विक्सित देश के पहले 3D printed घर का उदगाटन किया है IIT मदरास के छात्रों ने केवल 5 दिनों के अंदर ही इसी 3D printed मकान को विक्सित किया था इस 3D printed मकान की उदगाटन के बाद निर्मला सीता रमर ने PM मोदी के द्वारा वर्स 2022 तक इस मकान को लोगों को उपलब्द कराने का भी लक्ष रखा हुआ है तो गैस अगर आपको कहीं भी confusion हो तो आप comment करके पूछेगा और आज का एक special question है जो आपको comment करके बताना है तो गैस आज का जो question होगा आज का प्रश्ण है किस देश ने बौध मंदर में 33 लाक मुंबतियां जलाकर गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया है विश कंट्री सेट दा जीनियस वर्ल्ड रिकॉर्ड पाइप बर्निंग 33 लैक केंडल्स इन आ बुद्धिष्ट टैंपल तो यह option है हॉंग कॉंग बी ओप्शन है थाइलेंड दी ओप्शन है स्री लंका और डी ओप्शन है इन में से कोई नहीं यानि कि नन ओफ दीज तो गैस आपको इसका आंसर कॉमेंट बॉक्स में करना है और गैस अगर आपको वीडियो पसंद आया हूँ तो आप वीडियो को जादर से जादर शेयर करिएगा वीडियो को लाइक करिएगा वीडियो को शेयर भी करिएगा और अगर वीडियो पसंद आये तो शब्सक्राइब भी करिएगा अगर आप हमारे शोशल मेडिया हैंड और अगर आप हमारी टेलिग्राम चैनल से नहीं जुड़े हैं, तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, आप जल्ली से जोड़ जाएगा, तो गाइस आज के लिए बस इतना ही, थैंक यू सू मच, हैव गुद डे, बाई बाई